ये मैं एक नए वीडियो में साथ आपका स्वागत करता हूँ। अगर आपसे कोई पूछे प्रत्यक्ष जीन हस्तांतरण क्या है, इसके किन्हीं चार विधियों का वर्णन कीजिए। तो पहले हम लोग जानेंगे यार कि आखिर जीन हस्तांतरण क्या होता है, जीन हस्तांतरण क्या होता है। तो जल्दी से हम लोग देखते हैं यार जीन हस्तांतरण के बारे में जब आपसे पूछेगा तो आप इसका क्या जवाब देंगे। तो देखिए, जीन हस्तांतरण का मतलब होता है कि जब एक जीन को दूसरे जीन के अंदर प्रवेश करा दिया जाता है तो इसे जीन हस्तांतरण या जीन रूपांतरण कहा जाता है। मैंने क्या बोला आपसे कि जब एक जीन को दूसरे जीव के अंदर प्रवेश करा दिया जाता है तो उसको जीन हस्तांतरण कहा जाता है। जीन हस्तांतरण की विधि की बात करें, देखो मैंने एक चित्र भी बनाया है। मान लो कि एक कोई कोशिका है, यह भी एक कोशिका है, इसके जीन को मैंने निकाला और निकाल करके इस जीव के अंदर प्रवेश करा दिया, इसके केंद्र के अंदर प्रवेश करा दिया, तो इसी को हम लोग कहते हैं जीन हस्तांतरण। जीन हस्तांतरण के मुख्य रूप से दो विधि होती है यार, एक होता है प्रत्यक्ष विधि और एक होता है आपका अप्रत्यक्ष विधि। तो प्रत्यक्ष विधि में क्या होता है कि जब माने जब जीन को बिना किसी के सहायता से या बिना वाहक के सहायता से एक जीव से दूसरे जीव के अंदर प्रवेश करा दिया जाता है तो उसको हम लोग कहते हैं प्रत्यक्ष जीन रूपांतरण। उसे क्या कहेंगे? प्रत्यक्ष जीन रूपांतरण। माने बिना किसी, प्रत्यक्ष का मतलब डायरेक्टली बिना किसी वाहक के जोड़े हुए, माने वाहक के जोड़ के तब हम लोग डालते हैं, लेकिन इस वाहक की जरूरत नहीं होती है। बिना किसी वाहक के जोड़े हुए जब जीन को एक जीव से दूसरे जीव के अंदर डाल दिया जाता है तो उसी को हम लोग कहते हैं जीन हस्तांतरण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। अप्रत्यक्ष विधि। अप्रत्यक्ष विधि का मतलब होता है कि ऐसे विधि जिसमें जीन को वाहक के साथ जोड़ करके तब दूसरे जीव के अंदर प्रवेश कराया जाता है, तो इसी को हम लोग कहते हैं अप्रत्यक्ष विधि। जैसे मान लो कि ये जीव है, ये भी एक जीव है, इसके जीन को हम लोग को डालना है तो कैसे डालेंगे यार? इसमें पहले जीन को निकालेंगे, डीएनए को निकालेंगे, उसके बाद से हम इसके साथ जोड़ेंगे, वाहक के साथ जोड़ेंगे, फिर इसको ला करके इसके अंदर डाल देंगे। तो इसी को हम लोग कहते हैं जीन हस्तांतरण की अप्रत्यक्ष विधि। इसमें वाहक की जरूरत होती है, इसमें वाहक की जरूरत नहीं होती है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ यार कि आखिर आज का जो टॉपिक मेरा रहेगा वह प्रत्यक्ष विधि पर ही रहेगा। तो प्रत्यक्ष विधि पर देखेंगे, मैं आपको पहले बता दूँ कि प्रत्यक्ष जीन हस्तांतरण या चरण की विधियाँ, जो प्रत्यक्ष जीन होते हैं एक जीव से किसी जीव में डाले जाते हैं, इसकी कितनी विधियाँ होती है। तो आप मुख्य रूप से पांच विधि होती है। पहला आपका होता है उष्मीय झटका, दूसरा आपका होता है इलेक्ट्रोपोरेशन, तीसरा आपका होता है जीन गन या बायोलिस्टिक, चौथा आपका होता है सूक्ष्म अंतःक्षेपण, पांचवा होता है लाइपोसोम्स। पूरे विधि का हम लोग देखते हैं पहले एक बार। जो देखो पहला विधि आपके क्या होता है, थोड़ा सा मैं बताता हूँ। उष्मीय झटका में सर्वप्रथम क्या करते हैं कि एक कोशिका लेते हैं और इस कोशिका को जीरो डिग्री सेल्सियस ताप पर ठंडा करते हैं, जिसके कारण इसके चारों ओर, सुनना ध्यान से, कैल्शियम का या आयरन का जो आयन होता है चारों ओर एकत्रित हो जाते हैं।
कैल्शियम या जो आयरन होता है इसके आयन चारों ओर एकत्रित हो जाते हैं। फिर इस कोशिका के ताप चालीस डिग्री सेल्सियस बढ़ा देते हैं, जिससे इसकी कोशिका भित्ति फट जाती है और फिर जो डीएनए होते हैं या जो जीन होते हैं उसके इसके अंदर प्रवेश करा सकते हैं। तो यही आपका होता है यार उष्मीय झटका। अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप उसमें झटका के बारे में देख सकते हैं भाई कि कोशिकाएं जीरो डिग्री सेल्सियस ताप पर कैल्शियम आयन युक्त विलयन में वाहक उष्मित हो जाती है। फिर अचानक ताप को चालीस डिग्री करने पर उष्मीय झटका से कुछ कोशिकाएं फट जाती है और फिर अचानक उष्मा बढ़ने के कारण इसमें छिद्र हो जाता है। फिर जीवाणु और जंतु कोशिकाओं में इसको प्रवेश करा सकते हैं। जो भी माने आप अधिकतर जीवाणु और जंतुओं में ही इस विधि का इस्तेमाल किया जाता है। तो फर्स्ट विधि आप सभी को मालूम हो चुका होगा। सेकेंड विधि के पास हम लोग चलते हैं यार। सेकेंड का नाम है इलेक्ट्रोपोरेशन। अब देखो इलेक्ट्रोपोरेशन का मतलब ये होता है ना कि इलेक्ट्रिक प्रवाहित करके तब कोशिका के अंदर, देखो हमें कुछ भी करना है लेकिन छिद्र तो करना है। हमारे पास मान लो कोशिका है, ये कोशिका है, इसके अंदर हमने क्या किया, उच्च वोल्टेज वाला विद्युत प्रवाहित किया। तो जब उच्च वोल्टेज वाला विद्युत प्रवाहित करते हैं तो कोशिकाएं की जो परत होती है कहीं से फट या कट जाती है, या तो फट जाएगी या तो कट जाएगी, और फिर इसके अंदर जहाँ से कटा हुआ हिस्सा होगा इससे डीएनए को इसके अंदर प्रवेश करा दिया जाता है। हालांकि इसका यूज हम लोग अधिकतर बाबू जीवाणुओं में करते हैं। जो जीवाणु होते हैं, जीवाणु के अंदर के जीन को भेजना है, जीवाणु का अगर अंदर डीएनए को भेजना है तो इलेक्ट्रोपोरेशन विधि का प्रयोग किया जाता है। चलिए भाई इसी के साथ तीसरा विधि है, आप इसको लिखना चाहें तो यहाँ पर दिखाई दे गया है भाई कि उच्च वोल्टेज को उच्च वोल्टेज को विद्युत धारा प्रवाह किससे कोशिका के भित्ति या कला अस्थायी रूप से कट या फट जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप वाहक कोशिका में प्रवेश करने में सक्षम हो जाता है। जीवाणु कोशिका में जीन अंतरतः हस्तांतरण का ये सर्वाधिक उपयोग कार्य करता है जीवाणु में, माने जीवाणु के अंदर। चलो भाई अगला आपका है जीन गन या बायोलिस्टिक। तो इसमें बहुत आसान सा है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसमें होता क्या है, अधिकतर पादपों में प्रयोग किया जाता है कि कोई कोशिका है, मान लीजिए कोई कोशिका है, पादप कोशिका है, और इस पादप कोशिका के अंदर चाहते हैं आप डीएनए या जीन को प्रवेश कराना, तो सबसे पहले जो डीएनए होता है इसके ऊपर सोने का या टंगस्टन का परत चढ़ा देते हैं। मैंने कहा बोला कि सर्वप्रथम जो डीएनए होता है इसके ऊपर सोने या सोने या टंगस्टन का परत चढ़ा देते हैं। उसके बाद से तेरी तेजी से इन पादपों में इस पादपों के ऊपर बमबारी करते हैं, जिससे केंद्र के अंदर पहुंच जाता है और फिर जीन का स्थानांतरण हो जाता है। आप चाहे तो इसको बता सकते हैं यार, यहाँ पर पूरा लिखी गई है कि प्रत्यक्ष जीन अंतरण की इस असाधारण तकनीक में डीएनए विलेसित टंगस्टन या स्वर्ण मुद्रा कणों को संपीड़ित गन में कोशिका पर बमबारी की जाती है। ये ये विधि पादपों में अत्यंत उपयोगी होती है क्योंकि स्वर्ण या टंगस्टन धातु के डीएनए, यही सब बातें आपकी है। इसको बायोलिस्टिक विधि या माइक्रो प्रोजेक्टाइल या बॉम्बे पेंट कहा जाता है। चलिए भाई अगला विधि आप देखिएगा सूक्ष्म अंतःक्षेपण। भाई इस विधि में क्या होता है कि एक कोशिकाएं जो होती है उसमें बहुत ही सूक्ष्म कोशिकाएं जो होती है उसमें सूक्ष्म यानी सुई इंजेक्शन के द्वारा जो डीएनए या जीन होता है उसको जब उसके अंदर प्रवेश करा दिया जाता है छिद्र करके, तो उसे कहते हैं सूक्ष्म अंतःक्षेपण विधि। आप चाहे तो इसको लिख सकते हैं या इस विधि में वांछित गुणयुक्त जो डीएनए होते हैं बस वही होता है, इंजेक्शन के द्वारा जो होता है दूसरे जीव के अंदर प्रवेश करा दिया जाता है। उसके बाद से लास्ट एक विधि होता है जिसका नाम होता है लाइपोसोम्स। तो इसमें क्या होता है भाई, सर्वप्रथम जो डीएनए होता है लाइपोसोम्स में सर्वप्रथम जो डीएनए होता है उस डीएनए को हम लोग कोशिका के अंदर यानी लाइपोसोम्स के अंदर डाल देते हैं। और लाइपोसोम्स में जब इस कोशिका को डालते हैं डीएनए के डीएनए के टुकड़े को डालते हैं तो इसके चारों ओर परत बन जाता है और जब इसको कोशिका के अंदर प्रवेश कराते हैं तो आसानी से कोशिका के अंदर चला जाता है। तो इसी को हम लोग कहते हैं लाइपोसोम्स। तो इस तरीके से डीएनए स्थानांतरण की प्रत्यक्ष विधि हमने देखा और हमने ये देखा कि इसमें पांच विधियां होती है। तो आज के लिए इतने, नमस्ते, धन्यवाद।